प्रिय छात्र छात्राओं, आज हम अपने धर्म समाज सुधार उन्नीसवीं शताब्दी के धर्म समाज सुधार आंदोलन के तहत जो प्रमुख धर्म समाज सुधार आंदोलन हुए थे और जो सुधारक हुए थे उनके बारे में बात करेंगे। इनमें सबसे पहले हम बात करते हैं ब्रह्म समाज की। ब्रह्म समाज जिसकी स्थापना 1828 में राजा राम मोहन राय के द्वारा की गई थी, जो जिन्हें कि आधुनिक भारत का जन्मदाता माना जाता है, क्योंकि राजा राम मोहन राय ने, राय ही वह व्यक्ति थे जिन्होंने पहली पहली बार अंग्रेजी शिक्षा, पाश्चात्य संस्कृति या वैज्ञानिक शिक्षा के ऊपर बल दिया था। राजा राम मोहन राय का जन्म सत्रह सौ बहत्तर ईस्वी में बंगाल के एक प्रतिष्ठित परिवार में हुआ था। इनकी शिक्षा पटना में हुई और राजा राम मोहन राय बहुत ही विद्वान व्यक्ति थे। वे संस्कृत, फारसी, अंग्रेजी, हिब्रू, अरबी, लैटिन, ग्रीक भाषा आदि के अंदर पारंगत थे। उन्होंने हिंदू धर्म के प्राचीन ग्रंथों, वेद, उपनिषद व अन्य धार्मिक ग्रंथों का अध्ययन किया था और उन्होंने ईस्ट इंडिया कंपनी में नौकरी प्रारंभ की और वहाँ पर वे उच्च पद पर आसीन हुए। ईस्ट इंडिया कंपनी में नौकरी करते समय और अंग्रेजी शिक्षा ग्रहण करने के कारण उनके उन पर उदारवादी विचारों का बहुत प्रभाव था और वे अपने देश और अपनी संस्कृति से भी बहुत अधिक प्रेम करते थे। यह वह समय है जबकि बंगाल में ब्रिटिश सत्ता की स्थापना हो चुकी थी। ईसाई मिशनरियों ने अपना, अपने धर्म और संस्कृति के प्रचार प्रसार के लिए बहुत ज़्यादा उनके द्वारा प्रयास किए जा रहे थे और जिसके कारण देश के पढ़ा लिखा वर्ग ईसाई धर्म और पाश्चात्य संस्कृति से इतना अधिक प्रेरित हो गया था कि वे अपनी प्राचीन संस्कृति और प्राचीन गौरव को भूलकर अपनी संस्कृति व अपनी सभ्यता से दूर होने लगे, उसे बुरा समझने लगे थे। ऐसे में राजा राम मोहन राय ने भारतीयों को अपने धर्म व राष्ट्र के प्रति चेतना उत्पन्न करने के का प्रयास किया और उन्होंने उस समय हिंदू धर्म और समाज के अंतर्गत जो बुराइयाँ फैली हुई थीं, उन्हें दूर करने के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण प्रयास उनके द्वारा किए गए। राजा राम मोहन राय ने जो भी चिंतन मनन किया और हिंदू समाज और धर्म में जो बुराइयाँ देखी और पाश्चात्य सभ्यता व संस्कृति के अंतर्गत जो अच्छाई, अच्छी चीज़ें देखी, उनके आधार पर उन्होंने ब्रह्म समाज की स्थापना की और ब्रह्म समाज के अंतर्गत उन्होंने कुछ सिद्धांत स्थापित किए, जिनके अंतर्गत उनका पहला सिद्धांत था कि ईश्वर एक है, और उसी ने इस सृष्टि की संरचना की है। यानी बहुदेववाद का विरोध करते हुए उन्होंने कहा, ईश्वर एक है और वह निराकार है। ईश्वर की पूजा आत्मा की शुद्धता के साथ करनी चाहिए और समस्त धर्मों की शिक्षाओं से सत्य को ग्रहण करना चाहिए, क्योंकि समस्त धर्म मूलतः एक ही स्वरूप से जुड़े हुए हैं। इसलिए जो हर धर्म में जो भी अच्छाई है, जो उसकी सत्यता है, उसको अवश्य ग्रहण करना चाहिए। ईश्वर की उपासना तथा प्रार्थना से मोक्ष की प्राप्ति हो सकती है। ईश्वर के प्रति पितृभावना और मनुष्य जाति के प्रति भ्रातृभावना तथा प्राणी मात्र के प्रति दया की भावना रखना यही परम धर्म है। ईश्वर की आराधना का समस्त वर्णों और जातियों को समान अधिकार है और पूजा करने के लिए किसी आडंबर की आवश्यकता नहीं है। इतवार के दिन सभी लोग मिलकर के ईश्वर की उपासना एक जगह पर इकट्ठे होकर के ईश्वर के सिद्धांतों के ऊपर विचार विमर्श करके उपासना कर सकते हैं। ईश्वर सभी की प्रार्थना सुनता है और पाप तथा पुण्य के अनुसार ही दंड एवं पुरस्कार देता है। इस तरीके से राजा राम मोहन राय ने तात्कालिक जो <clears throat> धार्मिक व सामाजिक परिस्थितियाँ थी, उनका विरोध करते हुए जैसे बहुदेववाद, मूर्ति पूजा का विरोध उनके द्वारा किया गया। उन्होंने सामाजिक कुरीतियों में सती प्रथा और कन्या शिशुवध का कड़ा विरोध किया और उसके लिए उन्होंने प्रयास किए जिस, जिनके प्रयासों के परिणाम स्वरूप विलियम बेंटिंक के द्वारा सती प्रथा निषेध कानून और कन्या शिशुवध निषेध कानून की स्थापना की गई। राजा राम मोहन राय ने आधुनिक शिक्षा पर विशेष बल देते हुए यह कहा कि यदि भारत को अपने राष्ट्र की उन्नति करनी है, अपने समाज की उन्नति करनी है, अपने धर्म की उन्नति करनी है तो हमें आधुनिक शिक्षा व उदारवादी विचारधारा को स्वीकार करना होगा। ब्रह्म समाज के बाद में दूसरा महत्वपूर्ण धर्म सभा सुधार आंदोलन स्वामी दयानंद सरस्वती के नेतृत्व में आर्य समाज के अंतर्गत किया गया। आर्य समाज की स्थापना स्वामी दयानंद सरस्वती के द्वारा 1875 में की गई। स्वामी दयानंद सरस्वती का जन्म अठारह चौबीस में काठियावाड़ के एक समृद्ध ब्राह्मण परिवार में हुआ था। बचपन में इनका नाम मूल शंकर था। स्वामी दयानंद सरस्वती एक बहुत ही धार्मिक परिवार में पैदा हुए थे और बचपन से ही अत्यंत धर्म प्रेमी व विचारशील प्रवृत्ति के थे।
जब वे बहुत छोटे ही थे, तब एक बार शिवरात्रि के दिन जब सारा परिवार शिव की उपासना में मंदिर में था और रात को वहीं सो रहा था, तब उन्होंने देखा कि एक चूहा आकर के शिवलिंग पर से खाने का सामान उठाकर लेके जा रहा था। बालक मूलशंकर के मन में तभी मूर्ति पूजा को लेकर के प्रश्न उत्पन्न हुए कि ऐसा ईश्वर किस बात का जो कि एक चूहे से अपनी सुरक्षा नहीं कर सकता है, और जो चूहे से खुद की सुरक्षा नहीं कर सकता है वो हमारी सुरक्षा किस प्रकार से करेगा। उनकी इस वैराग्य प्रवृत्ति से के कारण उनके घर वालों ने उनका विवाह करने का निर्णय लिया, तो वो घर 22 वर्ष की आयु में उन्होंने घर को त्याग दिया और संन्यास ग्रहण कर लिया। स्वामी विरजानंद जो कि एक अंधे संत थे, उन्हें उन्होंने अपना गुरु माना और उनसे दीक्षा ग्रहण की। उनके द्वारा उनसे उन्हें जो ज्ञान प्राप्त हुआ। दयानंद सरस्वती ने पंजाब, उत्तर प्रदेश, महाराष्ट्र जैसे दूरस्थ स्थानों का भ्रमण किया। स्वामी दयानंद सरस्वती ने वेदों और वैदिक वेदांगों का गहनता के साथ अध्ययन किया और उन्होंने ये माना कि हमारा जो वास्तविक वैदिक धर्म का जो स्वरूप है, वैदिक समाज का जो स्वरूप है, वो बहुत ही श्रेष्ठ स्तर का है। अतः उन्होंने हिंदू धर्म को यह नारा दिया कि हमें अपने जो ये मूर्ति पूजा और जो कर्मकांड है, अंधविश्वास है, उन्हें त्याग करके पुनः वेदों की ओर लौटना चाहिए। स्वामी दयानंद सरस्वती ने अपने विचारों का संकलन सत्यार्थ प्रकाश नामक एक वस्तु में किया, जिसमें उन्होंने कहा वेद और वेद वैदिक धर्म दोनों ही सर्वोच्च हैं और हमें जो कालांतर में वैदिक धर्म के अंदर बुराइयाँ व्याप्त हो गई थी उनका त्याग करके पुनः वैदिक धर्म और वैदिक समाज की स्थापना करनी चाहिए। स्वामी दयानंद सरस्वती ने इसके साथ साथ एक और महत्वपूर्ण काम किया और वह यह था कि वे सभी लोग जो कि हिंदू धर्म की बुराइयों को देखकर हिंदू धर्म को छोड़ मुस्लिम या ईसाई बन गए हैं, उन्होंने उन्हें वापस हिंदू धर्म में आने के लिए प्रेरित किया और इसके लिए उनके द्वारा शुद्धि आंदोलन की शुरुआत की गई कि वे सभी भटके हुए भाई बहन जो कि अपने धर्म को छोड़ करके अन्य धर्म में चले गए हैं, उन्हें वापस उनकी घर पर वापसी की जाए, उन्हें पुनः वैदिक धर्म के अंदर दीक्षित किया जाए। स्वामी दयानंद सरस्वती ने सामाजिक क्षेत्र में भी बहुत ही महत्वपूर्ण काम किए। उन्होंने सामाजिक भेदभाव को दूर करने के लिए, जातिगत भेदभाव को दूर करने के लिए, ऊंच नीच की भावना को दूर करने के लिए, स्त्रियों की दशा को सुधारने के लिए, शिक्षा के क्षेत्र में अभूतपूर्व प्रयास कर किए उनके, किए गए उनके द्वारा। उन्होंने एंग्लो वैदिक शिक्षण संस्थाओं की स्थापना की, कन्याओं के लिए कन्या गुरुकुल की स्थापना की, क्योंकि उनका यह मानना था कि पुरुष पढ़ता है तो एक ही घर को विकसित करता है, किंतु अगर स्त्री पढ़ती है तो वो एक साथ कई परिवारों को विकसित करती है। स्वामी दयानंद सरस्वती की मृत्यु अठारह सौ बयासी में हुई थी। आर्य समाज के सिद्धांत थे, ईश्वर एक है, वह निराकार है, सर्वशक्तिमान है, अजन्मा है, निर्विकार है, सर्वव्यापक है, अजर अमर तथा सृष्टि की रचना करने वाला है। यानी ईश्वर कण कण में विद्यमान है, सर्वव्यापक है, अजर अमर है, तो हमें निराकार ईश्वर की उपासना करनी चाहिए। वेद ईश्वर की वाणी है और वेद की शिक्षाएँ सत्य हैं, उनका पढ़ना सुनना प्रत्येक आर्य का कर्तव्य है। कर, कर्म एवं पुनर्जन्म का सिद्धांत वेदों के अनुकूल है। उनका यह मानना था कि अविद्या हमेशा सत्कर्मों का नाश करती है, इसलिए विद्या की वृद्धि व अविद्या का नाश करना चाहिए और प्रत्येक मानव को जनसाधारण के कल्याण का कोई न कोई कार्य करना चाहिए, क्योंकि जन कल्याण ही अपना कल्याण होता है। इस तरीके से आर्य समाज के माध्यम से स्वामी विवेकानंद सरस्वती ने सुप्त भारतीय समाज में, हिंदू समाज में पुनः आत्मगौरव की भावना भरने का प्रयास किया। उन्होंने ईसाई धर्म और अन्य धर्मों की कुरीतियों की ओर इंगित करते हुए हिंदू धर्म के वैदिक स्वरूप को पुनर्स्थापित करते हुए उसकी अच्छाइयों को और उसके प्रति गर्व की भावना को स्थापित करने का उनके द्वारा प्रयास किया गया। 19वीं शताब्दी में थियोसोफिकल सोसाइटी के द्वारा भी भारत के अंदर धर्म समाज सुधार आंदोलन सुधार सुधार करने का बहुत ही महत्वपूर्ण कार्य किया गया। थियोसोफिकल सोसाइटी की स्थापना 1875 में अमेरिका के प्रसिद्ध नगर न्यूयॉर्क में हुई थी। इसकी स्थापना मैडम ब्लोवात्स्की और जो कि एक रूसी महिला थी और कर्नल अल्कॉट के द्वारा की गई थी। यह जो, यह सोसाइटी संसार के समस्त धर्मों की मौलिक एकता के बारे में विचार करती है, क्योंकि उनका ये मानना है कि सभी धर्मों का सार एक है, सभी लोगों का गंतव्य स्थान भी एक है, इसलिए समस्त विश्व को रंग जाति के भेदभाव से दूर हट करके सभी के कल्याण की बात करनी चाहिए। और थियोसोफिकल सोसाइटी के जो अनुयायी थे वो हिंदू और बौद्ध धर्म को श्रेष्ठ मानते थे। भारत में थियोसोफिकल सोसाइटी की स्थापना श्रीमती एनी बेसेंट, जो कि एक आयरिश महिला थी, उनके द्वारा अठारह सौ तिरानवे में की गई थी अडियार में। श्रीमती एनी बेसेंट का जन्म अठारह सौ सैंतालीस में आयरलैंड में हुआ था और वो थियोसोफिकल सोसाइटी के विचारों का प्रचार और प्रसार करने के लिए भारत आई और यहाँ आकर उन्होंने हिंदू धर्म को देखा, जाना और हिंदू धर्म की प्रशंसा करते हुए इस धर्म के उत्तम विचारों को चारों ओर फैलाने का निर्णय लिया। इस सोसाइटी के प्रमुख सिद्धांत थे, यह सोसाइटी धर्म परिवर्तन में विश्वास नहीं रखती और सभी धर्मों का आदर करती है। मनुष्य को कर्म और पुनर्जन्म में विश्वास करना चाहिए, क्योंकि कर्म एवं जाति, कर्म और पुनर्जन्म के आधार पर ही जीवन की प्रक्रिया संचालित होती है। मनुष्य को जाति पात, जाति और जाति भेदभाव नहीं मानने चाहिए। सभी शिक्षाओं का सार, सभी धर्म की शिक्षाएँ और उनका सार एक ही है। संसार के समस्त वर्गों के जो लोग हैं उन्हें विश्व बंधुत्व की भावना उत्पन्न करके लोक कल्याण की भावना का विकास करना चाहिए और मानव जाति को धार्मिक सिद्धांतों के अध्यापन के लिए प्रोत्साहित करना चाहिए। थियोसोफिकल सोसाइटी के अलावा रामकृष्ण मिशन, जिसकी स्थापना स्वामी विवेकानंद के द्वारा की गई, स्वामी विवेकानंद ने भारतीय धर्म के गौरव को केवल भारत में ही नहीं बल्कि अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर भी स्थापित करने का प्रयास किया। स्वामी विवेकानंद के द्वारा अपने रामकृष्ण मिशन, जो उनके गुरु थे, पर रामकृष्ण परमहंस स्वामी विवेकानंद जिनका नाम नरेंद्रनाथ था, वे एक साइंस ग्रेजुएट थे और धर्म की बातों को कोरा आडंबर मानते थे। जब वे स्वामी रामकृष्ण परमहंस से मिले और उनके ज्ञान से, उनकी साधना से प्रेरित हुए, तो उन्होंने संन्यास ग्रहण करते हुए स्वामी रामकृष्ण परमहंस के माध्यम से शिक्षा, धर्म को जाना, धर्म की गहराई को जाना और धर्म के स्वरूप को स्थापित करते हुए दीनानाथ यानी कि वह ईश्वर जो कि नीचे से नीचे, कमज़ोर से कमज़ोर व्यक्ति के उत्थान की बात करता है, और भारतीय दर्शन, भारतीय धर्म की गहन अध्ययन करने के पश्चात अंतर्राष्ट्रीय विश्व धर्म सम्मेलन में वे शिकागो गए और वहाँ पर उन्होंने भारत, हिंदू धर्म की जो व्याख्या प्रस्तुत की, उससे हिंदू धर्म के प्रति लोग आकर्षित हुए। तो स्वामी विवेकानंद ने मानव मात्र के कल्याण के लिए हिंदू धर्म के परिप्रेक्ष्य को स्थापित करने का प्रयास किया और हिंदू धर्म को पाश्चात्य जगत के अंदर स्थापित करने का कार्य स्वामी विवेकानंद के द्वारा किया गया। इस प्रकार हम ये देखते हैं कि चाहे वो थियोसोफिकल सोसाइटी हो, चाहे वो रामकृष्ण मिशन हो, आर्य समाज हो या ब्रह्म समाज हो, इन सभी लोगों के प्रयासों के द्वारा भारतीय धर्म एवं समाज में फैली हुई जड़ता, भारतीय धर्म एवं समाज पर आए हुए संकट के बादलों को इन आंदोलनों और इन सुधारकों के द्वारा दूर करने का प्रयास किया और भारतीय धर्म व समाज को एक पुनर्जीवन, एक नई सांस देते हुए उसे आगे बढ़ाने में महत्वपूर्ण भूमिका निर्वाहित की।